हाथ है हैंड यह हैंड भी एज से स्टार्ट होता है अब यह आदे हैं मैं यहांप है यहां पर हाउस की pen매 आइ ज़िके न और भी बहुत सी चीजै न एल्ट से स्राट होती है चले हाएं आप देखते हैं कि age को हम लोग कैसे लिखेंगे so सबसे पहले आपने सब से top वी जो line है उसके उपर आपने पाद से रखनी है और एक straight line third line तक draw करनी है बिल्कुल इस तरह चीम है एक straight अब आपने एक और आपने स्ट्रेट लाइन जो करनी है कि अब इन दोनों लाइन को जोईन करने के लिए सेंटर की जो लाइन है उसमें आपने एक लाइन लुक ड्रॉ करनी है यह क्या बन गया? एच अब आप दोबार एच लिखेए आपने सबसे उपर वाली जो लाइन है उसमे पैंसर रखनी है और एक स्ट्रेट लाइन नीचे तक ड्रॉ करनी है थेर्ड लाइन तक अब एक ऐसी एक और लाइन अब थेर्ड लाइन तक ड्रॉ किजिए इस्ट्रेट अब इन दोनों लाइन को जॉइन कर दीजे एक और लाइन की मदद से. यह क्या बन गया? H. और H की फॉनिक साउंड मैंने आपको क्या बताई थी? H. H की फॉनिक साउंड क्या बताई थी मैंने? H. सब अच्य बोले? H. आएं एक बर फॉनिक करते हैं H लिख रे की? आपने सबसे ऊपर वली लाइन पे पैंसे रखनी हैं और एक स्ट्रेट लाइन तरड लाइन तक डॉइन करनी है? बिल्कुल इस तरह. अब आप एक और ऐसे ही इस स्ट्रेट लाइन तरड लाइन तक डॉइन कीजिए. ऐसे अब इन दोनों लाइन को एक और लाइन की मदद से जोइन कर दीजिए यह क्या बन गया एज और एज की फॉलिक साउंड होती है हल चले आएं एक बर फिर आप लोग लिखती है आप एक स्ट्रेट लाइन तर्ड लाइन तक ड्रॉ कीजिए एक और लाइन ड्रॉ कीजिए अब इन दोनों लाइन को एक और लाइन की मदद से जोइन कर दीजिए यह क्या बन गया एज और एज की फॉलिक साउंड क्या होती है हएज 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 सबज़े बोले एज हएज हएज चीक है ओप स्टुडेंट आपको आज के लेक्चर के अच्छे दिक्रस से समझ आ गी होगी आपको एज लिखना अच्छे दिक्रस से आ गया होगा और उसके पॉनिक साउंड भी पता चल गी होगी अब आप आप लोगों ने यह जो हाउज मना हुआ है इसमें कलर करने है अच्छे अच्छे नीट से कलर कीजिएगा बाहर बिल्कुल भी ना जाएं और इसके लावा आपने ये फुल पेज करके मुझे कल सेंड कर देने हैं ठीक है ओके टेक कियर आफ यूरसल्स स्टे होम स्टे सेफ अला आफ़ेश